हेलो टू ऑल जब हमारे पास में बहुत ज़्यादा टाइम होता है किसी भी चीज़ को करने के लिए लाइक सपोज़ आप अपनी तैयारी कर रहे हैं कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की और आपके पास फोर ईयर या फाइव ईयर है, उस वक्त हमको लगता है कि हमारे पास बहुत टाइम है, बहुत टाइम है, बहुत टाइम है, आराम से कर लेंगे। और ऐसे टाइम बीतता जाता है और कुछ टाइम ऐसा आता है जब हमको लगने लग जाता है कि मेरे पास में बहुत टाइम बचा ही नहीं है, बहुत कम टाइम बचा है, बहुत कम टाइम बचा है, मेरे से होगा नहीं। तो जब हमारे पास में ज़्यादा टाइम था तब हमको लगा कि हम बाद में कर लेंगे, और जब हमको पास कम टाइम है तब हमको लगता है कि अब टाइम ही नहीं है, तब कर ही नहीं पाएँगे। तो this situation become the lose lose situation. ऐसे ही जब हम करियर में जाते हैं तो मैं इसको आप लोगों को एक करियर के एग्जांपल से बताना चाहता हूँ कि करियर में फ्यूचर में जाकर के आप लोगों की प्रॉब्लम आ सकती है। जब हम एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन जिस वक्त सिचुएशन बहुत अच्छी होती है, मॉनेटरी फैक्टर में ऑर्गेनाइजेशन जब बहुत ग्रो कर रही होती है, ग्रोइंग फेज में जब ऑर्गेनाइजेशन होती है, उस वक्त सभी लोग ग्रो कर रहे होते हैं, पर डेफिनेटली कुछ लोग ज़्यादा ग्रो कर रहे होंगे और कुछ लोग उस रेशियो में उतना ग्रो नहीं कर रहे होंगे। तो जो लोग कम ग्रो कर पा रहे होते हैं एज़ कंपेयर टू अदर्स, उनको ये फील होता है कि भाई ऑर्गेनाइजेशन उनके फेवर में नहीं है, बाकी इक्वेशन है और बाकी लोगों ने मैनिपुलेशन करके ज़्यादा ग्रो कर ली, इसलिए मुझे ऑर्गेनाइजेशन में ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन मेरा ध्यान नहीं रख रही है। कुछ टाइम बाद में जब ये सिचुएशन आती है, हर ऑर्गेनाइजेशन के साथ ऐसा होगा कि डिफ़िकल्ट पीरियड आता है। उस डिफ़िकल्ट पीरियड में ग्रोथ नहीं हो रही होती है, सैलरी कट हो सकती है, जैसे अभी कोरोना टाइम में हो रहा है। तो इस वक्त फिर इस तरह के लोगों में ये थॉट आती है कि भी ऑर्गेनाइजेशन ने तो हमारा पहले भी नहीं ध्यान रखा, तो अब मैं क्यों ज़्यादा काम करूं और मेरे ज़्यादा काम करने से कुछ होने वाला है नहीं है। अब आप सोचिए कि इसका अल्टीमेट रिजल्ट क्या हो सकता है कि अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है और डिफ़िकल्ट पीरियड में है और उस वक्त उसके एम्प्लॉयज़ ये थॉट डेवलप करें कि भाई हम काम नहीं करेंगे या कम काम करेंगे क्योंकि अब हमारी ग्रोथ इस वक्त नहीं हो रही है। हो सकता है कि इस सारी सिचुएशन में ये अल्टीमेट रिजल्ट ये होगा कि ऑर्गेनाइजेशन कोलैप्स कर जाए, तो फिर आपका कितना नुकसान है, आपको ये सोचना होगा। क्या आपके लिए उस वक्त ये अपॉर्चुनिटी नहीं है कि एक डिफ़िकल्ट पीरियड में आपको रास्ते दिखाई दे रहे हैं अच्छा काम करने के लिए, और उन रास्ते के थ्रू अगर आप वर्क करके ऑर्गेनाइजेशन को खड़ा कर दोगे तो आपको अंदर से ये कॉन्फिडेंस आएगा, आप अंदर से ये समझ पाओगे कि भी ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में निकला कैसे जाता है। देखिए, there is only one thing certain in the life and that is uncertainty. और यही लाइफ की ब्यूटी भी है कि लाइफ अनसर्टेन है, और इसीलिए शायद हम लोग सर्वाइव कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये अनसर्टेनिटी ना होती तो सारे डेवलपमेंट होते ही ना। तो अगर हमें अनसर्टेन इन्वायरमेंट में, डिफ़िकल्ट इन्वायरमेंट में हमको ज़्यादा एक्सप्लोर करने के चांसेस मिल रहे हैं, ज़्यादा वर्क करने के चांसेस मिल रहे हैं, तो इससे ज़्यादा एक अच्छी अपॉर्चुनिटी खासकर उन लोगों के लिए कुछ नहीं हो सकती जो लाइफ में कुछ करके दिखाना चाहते हैं या जिनके अंदर ये जील है कि हमें कुछ अच्छा करना है।
तो this is the very biggest opportunity for you. Remember, जब आप ग्रो कर रहे होते हैं तो आप ये देखिए क्या हम एब्सोल्यूट में ग्रो कर रहे हैं, आप रिलेटिव ग्रोथ कभी मत देखिए, क्योंकि ये इक्वेशंस, फेवरिज्म ये हमेशा बने रहेंगे। और आप ये कभी नहीं सोच सकते कि जो आप सोच रहे हैं आपके सामने वाला भी वैसा ही सोच रहा है। क्योंकि कई बार हमको लगता है कि मेरा बॉस या मेरा एम्प्लॉयर मेरे लिए बायस्ड है या मुझे ग्रोथ नहीं देना चाहता, पर remember nobody is there to think in that much जो उतना आप सोच रहे हो। किसी के पास उतना टाइम नहीं है ना आपका अच्छा करने के लिए ना उतना बुरा करने के लिए। Everybody is busy in the today's world. तो अगर आप इन सब चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो अल्टीमेटली अपना ही लॉस कर रहे हैं। If you have the opportunity और आपको लगता है कि नहीं भाई मेरे पास में और ज़्यादा लाइफ में अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ है जहाँ पर मैं अपना कंट्रीब्यूशन कर सकता हूँ, तो आप वहाँ जाइए। लेकिन अगर आपको लगता है कि मतलब in the organisation itself you want to grow, तो आप रिलेटिव ग्रोथ को देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि आप जो कर रहे हैं रिमेंबर उसकी वैल्यू हमेशा रहेगी। अनफॉर्चुनेटली हम ज़्यादातर टाइम पे इसको मॉनेटरी एस्पेक्ट में देख रहे हैं। डिफ़िकल्ट सिचुएशन में अगर आप ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हो, रिमेंबर ये वेस्ट कभी नहीं जाता, क्योंकि हम उसको मॉनेटरी टर्म में ही देखने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए हमको लगता है कि हो सकता है कि फ्यूचर में ही वो वेस्ट चला जाए। पर एक वैल्यू सिस्टम जो आप अपने लिए क्रिएट कर रहे हो, अपनी लाइफ में क्रिएट कर रहे हो, it will always pay you. वो आपको इनसाइड आउटसाइड आपको विथ टाइम आपको मालूम चलेगा कि आप अपने लिए क्या वैल्यू सिस्टम क्रिएट कर रहे हो। इंस्टेंटली हो सकता है आपको वो ना मालूम चले। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से ही बता रहा हूँ कि वो वैल्यू सिस्टम जो आप अपने लिए बना रहे हो उसकी कोई कीमत नहीं है। तो ये आपको अगर ये ट्रेनिंग स्टूडेंट्स की लाइफ में आपको अगर शुरू से मिल रही है, तो अगर आप ये समझ रहे हो कि जब आप क्लास एट्थ में हो, नाइन्थ में हो और फोर ईयर के टाइम को, थ्री ईयर के टाइम को आप एक अच्छा तरीके से मैनेज करना आ रहा है, तो आप अपने आप में एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन करने की तरफ भी जा रहे हो, तो it will pay you in the future also कि जब आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एक्ट करोगे और डिफरेंट टीम के साथ एक्ट करोगे, डिफरेंट सिचुएशन में एक्ट करोगे, तो डेफिनेटली आपकी ग्रोथ ज़्यादा होगी। तो बच्चों आपके लिए चीज़ें उतनी समझना इंपॉर्टेंट है जितना कि एक एम्प्लॉय के लिए भी सीखने की ज़रूरत है कि हमें, हमें सिर्फ एक ही चीज़ पे एक्ट करना है कि भाई in the today's world am I am growing in from inside और नॉट, क्योंकि जब आप अंदर से ग्रो करोगे तो बाहर की ग्रोथ तो अपने आप ही दिखाई देगी। You think कि अगर सपोज आप एक फील्ड में डिपेंडेंट खाली इस बात पे हो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन कैसे अच्छा कर रहा है और आप केवल इसी सोच में मरे जा रहे हो कि अगर ऑर्गेनाइजेशन का कुछ बुरा हो जाएगा तो फिर मेरा क्या होगा, तो आपके लिए फिर ऑप्शन क्या है? ऑप्शन यही है कि आपका ऑर्गेनाइजेशन सस्टेन करे। हो सकता है कि आपको ये फील हो कि आप उतना ग्रो नहीं किए ऑर्गेनाइजेशन में जितना रिलेटिवली बाकी ग्रो कर लिए हैं, बट रिमेंबर ग्रो आप भी किए हो, और अगर बाकी भी कर लिए हैं तो ट्रीट देम कि ये एक लाइफ का पार्ट है, जिसको हम लक कहते हैं, बाकी कहते हैं, वो आपकी कैलकुलेशन है।
आपको केवल क्वेश्चन इतना करना है कि are you doing your best और उससे आपको नुकसान क्या हो रहा है? दूसरा ये भी कैलकुलेट करिए। सपोज़ आपने अपनी वैल्यू की कि आज मेरी वैल्यू एक्स अमाउंट होनी चाहिए और आपकी वैल्यू एक्स अमाउंट ना हो के पॉइंट नाइन एक्स है या पॉइंट एट एक्स है स्टिल you are surviving तो ये सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हम इसी सारी चीज़ों में लाइफ में उलझे रहते हैं और जहाँ पर एक्चुअल में हमें कंट्रीब्यूशन करना चाहिए, वहाँ पे हम कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते। तो in the service field of the organisations जहाँ पर कि हम बेटर से बेटर सर्विसेज़ कर सकते हैं आ, हमारे क्लाइंट्स की स्टूडेंट्स की पेरेंट्स की और मतलब जिस फ़ील्ड में भी आप वर्क कर रहे हो तो वहाँ पर अगर उस वर्क को अगर आप इम्पोर्टेंस समझे तो you have the infinite scope of working अगर हम स्टूडेंट लाइफ से ही इसको समझने की कोशिश करें तो ये केवल आई I T की ट्रेनिंग बन के नहीं रहेगी, ये आपकी एक लाइफ की ट्रेनिंग बन के रहेगी कि डिफ़िकल्ट सिचुएशंस में हम कैसे बाहर निकलते हैं। और इसके अंदर से जो आपको पावर मिलेगा, उसकी कोई कीमत नहीं है। और अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली ये लाइफ में आपको पे करेगा। बेस्ट।